शुक्राना मेरे guruji कि हमें इस वहमों से बाहर निकालने के लिए जो हम इस सृष्टि में आते हैं और इन चीज़ों में घिरे होते हैं। संगत जी, उसके बाद क्या आता है, अक्टूबर आता है। अक्टूबर में मेरे बेटे को, सॉरी संगत जी, एक और आ, मैं भूल गई थी, I am sorry. मेरे को एडिसन मंदिर से सुखमनी जी पाठ का एक मैसेज आए, कॉल आती है एडिसन मंदिर से कि आंटी आप सुखमनी जी का पाठ करेंगे? तो I was like aunty Sukhmani ji का पाठ मुझे तो आता नहीं है करना। तो वो मुझे क्या कहती हैं कि आंटी आपने कुछ नहीं करना, आप सिंपल guruji का कहते हैं कि आप स्वरूप निकालिए और बस आप, आप पाठ करने सुनिए वो पाठ। मैंने कहा ओके आंटी। क्या होता है संगत जी, आ, उन दिनों में आ, वो जो हम कहते हैं ना श्राद्ध चल रहे होते हैं, तो मैं जब ये चीज़ शुरू करती हूँ, मैं एक सत्संग सुन रही थी, तो उसमें उन्होंने guruji ने एक आ, किसी की मॉम को दर्शन दिया था। तो जब उन्होंने मॉम को दर्शन दिया कि भी ओके तुम्हारी मॉम जो है वो मेरे चरणों में है, तो मैं कहा वाह guruji ऐसा भी होता है कि आप दिखा देते हैं कि आ, आपके पास है, तो क्या आप मुझे पापा दिखा सकते हैं? मुझे काश मुझे भी पता चल जाए मेरे पापा आपके साथ हैं। My dad was like, वो लॉर्ड, लॉर्ड शिवा के इतने ज़्यादा भक्त थे कि उनका दिन रात मतलब उन बहुत ही was like crazy for Lord Shiva. तो मैंने कहा वाह guruji मुझे भी दिखा दो अगर पापा आपके पास हैं। तो मैं भूल जाती हूँ, मैं सुखमनी जी का पाठ उस दिन कर रही होती हूँ। अचानक से संगत जी क्या होता है, मेरे फ़ोन में स्वरूप खुला होता है और मैं पाठ करते करते आँखें बंद करती हूँ और जैसे ही मेरी आँखें खुलती हैं मैं क्या देखती हूँ कि guruji के जो चोले पे हैं वो डैड दिख, पहले मुझे शिव जी दिखते हैं, जटाओं में से उनके आ, कहते हैं ना पानी आ रहा है, और धीरे धीरे वो शिव जी जो हैं वो कन्वर्ट हो जाते हैं मेरे डैड के फेस पे। And I was like oh my God, मैं कहा ये क्या, ये क्या है? आ, मुझे थोड़ा सा ना देखकर अचंभा होता है because मेरे लिए वो फर्स्ट एक्सपीरियंस था। तो मैं कहा मुझे I think मुझे डाउट लग रहा है। मैं अपनी बेटी को इमीडिएट बुलाती हूँ, मैं कहा टिया एक मिनट इधर आना बेटा। मैंने कहा कि टिया यार ये देखियो ये क्या है। संगत जी you won't believe, within few second she started screaming and crying. कहती ये तो नानू है, ये तो नानू है। आ, मैंने उसको कुछ नहीं बताया संगत जी, लेकिन अचानक से वो पहचान जाती है कि उसमें वो नानू है। And I was like okay रो क्यों रही है, रो क्यों रही है। फिर मैं उसको बताती हूँ जब वो थोड़ी रिलैक्स होती है। मैंने कहा मैं भूल गई थी कि मैंने guruji को सुबह बोला था कि guruji आप ऐसे भी दिखाते हैं तो आप मुझे दिखाइए, और guruji ने मुझे उस दिन अब ये दिखाया कि मेरे डैड जो है वो guruji के साथ ही हैं। पहले भोले बाबा के दर्शन, गंगा मैया के दर्शन और उसके बाद मेरे पापा के दर्शन। Thank you, thank you, thank you guruji for letting us know कि डैड is with you. हम सब के, हम मैं यही प्रार्थना करूँगी कि हम सबके जो एंसेस्टर्स हैं उन्हें guruji ब्लेस करें, वो कहीं पर भी हैं, अगर वो इस सृष्टि में है, कहीं पे भी किसी भी रूप में है ना, guruji अपने साथ अपने चरणों में जोड़ लें, क्योंकि जो मुक्ति धाम है वो सिर्फ गुरु चरणों में है, हमारे महाशिव में है। शुक्राना guruji, पल पल शुक्राना।
संगत जी, अब जो सत्संग है it is regarding my life saving. वो कैसे फिफ्थ अक्टूबर को मेरे बेटे को guruji जो हैं वो दर्शन देते हैं और uh, सपने में आते हैं और उसको कुछ कमांडमेंट देते हैं कि कुछ उसने करना है। हम सबको पता है कि guruji का ड्रीम में आना इज़ रियलिटी। पहले मेरी मॉम के ड्रीम में आए और मुझे टेलीपैथी से नहीं पता लगा एंड I lost. अगर मैं शायद वो टेलीपैथी का कंसेप्ट जानती तो शायद कुछ चीज़ें और होती, अ, बच्चों के डाइट में भी होते, लेकिन अगेन उसमें भी guruji की रज़ा होती है। हम कोई शेयरिंग भी अगर करते हैं वो guruji की आज्ञा के बिना नहीं कर सकते। तो क्या होता है संगत जी, मेरे बेटे को अब जब आता है ये ऑर्डर तो हम कहते हैं कि नहीं यार, हम अगर guruji ने बोला तो अब की बार हमें ये कंसेप्ट क्लियर हुआ कि हमें डिले नहीं करना। एंड ऑल ऑफ सडन क्या होता है कि आ, मेरे बेटे को आ, लेकिन फिर भी हम फिफ्थ को जब उसको आता है, सिक्स्थ को हम भूल जाते हैं कि guruji ने क्या किया, क्या कहा। और आ, मैं अचानक से लेटी होती हूँ सोफे पे एंड जब मैं सोफे पे लेटी होती हूँ तो आ, मुझे अचानक से ध्यान आता है, ओ वाओ, कार्तिक ने, कार्तिक हमने तो अभी तक किया नहीं, तो तू एक काम कर, जो भी guruji ने कहा है वो सामान को तू गुरु चरणों में रख दे and let's say sorry to guruji, और हम we will, जो भी ये टास्क है हम अगले दिन करेंगे। तो अगले दिन क्या होता है संगत जी, हम लोग जाके guruji के हुक्म से आ, हम लोग ये चीज़ टास्क कर कर आते हैं। जब हम ये जो भी guruji हमें करने को बोलते हैं वो हम चीज़ करके आते हैं संगत जी, मैं सोफे पे उस दिन यहाँ पे बैठी होती हूँ और मैं थोड़ी सी आधी नींद में चली जाती हूँ। मेरे, मैं साईं बाबा की बहुत फॉलोअर हूँ और अब तो सारे रूप ही guruji में हैं, बट जैसे मैं साईं बाबा का, मेरे पास संगत जी बहुत बड़ा स्वरूप है, तो मैं ऐसे ही बैठे हुए लेट देख रही होती हूँ, अचानक से मेरी आँख लग जाती है। जब मेरी आँख लगती है तो मुझे क्या महसूस होता है कि जो साईं बाबा का स्वरूप है that turns into guruji। जब वो guruji में कन्वर्ट होता है तो उसमें से क्या होता है, उसमें जैसे आग लग जाती है और वो एशेस बन के, जैसे कहते हैं ना, पिघलने लगता है और उसमें से धुआँ आने शुरू हो जाता है। And I was like oh my god guruji ये क्या हो रहा है। और मैं एकदम से कराह रही होती हूँ, मैं पेन में होती हूँ, मैं फियर में होती हूँ और मैं कह रही हूँ guruji guruji आपको क्या हो रहा है। मैं उठती हूँ, उठने के बाद जैसे हम झूमते हैं ना, मैं झूमती हुई, मतलब जैसे सर हिलाते हैं, वो झूमती हुई मैं मंदिर की तरफ जाती हूँ, जो मेरा एक छोटा मंदिर और है। वहाँ जाकर मैं guruji के प्रणाम करती हूँ, वापस आती हूँ। अचानक से मेरी मम्मी मेरा हाथ पकड़ती हैं और मैं मम्मा का हाथ झटकती हूँ कि आप क्या कर रहे हो, मुझे जाने दो वहाँ पे। मैं वापस साईं बाबा के स्वरूप के पास आती हूँ जो guruji में टर्न हो जाता है और जो जल रहा होता है, और अचानक से मैं वहाँ पे आके रोने लगती हूँ और वो एकदम से क्या होता है, ब्लास्ट होता है and I saw divine light coming out from there. तो I was like, मैं कहा जय guruji, शुक्राना guruji. जैसे ही मैं लाइट को देखती हूँ और मेरा जो आवाज़ और जो मेरा दर्द, जो मेरा फियर था, वो सब चेंज हो जाता है इन अ रिलीफ। और मैं जब बैठती हूँ वहाँ पे और मेरे को ना एकदम से ना जैसे झटका लगता है और मैं गूज बम्स हो जाते हैं मुझे ना। आ, मैं मम्मी को बोलती हूँ पता है आपको मुझे क्या सपना आया मम्मी, मुझे ना ये ऐसे ऐसे सपना आया। संगत जी मेरी मम्मी कहती हैं तुझे पता है तू सपने में नहीं थी, तू सच में खड़ी हुई है और तू वहां तक गई है और वापस आई। कहती है मैंने, मेरे को लगा कि चल पहले तो तू ऐसे क्यों कर रही है, एकदम जब मैं तुझे पकड़कर जब तू वापस आई है तू शुक्राना शुक्राना guruji कर रही है, अचानक से मुझे क्या लगता है कि चल अच्छा तूने ना शायद guruji देख ली एंड अब तो ठीक है। तभी मैं कहा मम्मी मुझे तो यही आया और मैं एकदम से ठंडी सत्संग मतलब पड़ी होती हूँ। तो मुझे कहीं ना कहीं आ, मतलब लाइक ये एहसास होता है। अब ये इसका जो आगे डॉटेड सत्संग है वो मैं आपको बाद में सुनाऊंगी, लेकिन उस दिन ये चीज़ होती है हमारे साथ। और हमें जैसे हम सबको पता है जब guruji ड्रीम में आते हैं, हम कुछ भी ऐसी चीज़ें देखते हैं तो हमें मंत्र जाप करना होता है, तो हम लोगों, हम लोग बैठ के guruji का मंत्र जाप करते हैं। तो I know संगत जी डेफिनेटली ये guruji ने कोई ना कोई मेरे ऊपर से जो कष्ट था, जो नेगेटिविटी थी, वो अपने ऊपर लेकर, अपने स्वरूप के ऊपर लेकर उन्होंने वो नेगेटिविटी काटी। और ये जो सत्संग है आगे डॉटेड, अभी मैं बताने वाली हूँ आगे चल के। तो क्या होता है उस वक्त हमें नहीं पता होता, लेकिन आगे जाके हमें सारे answers guruji step by step हमें देते रहते हैं। तो शुक्राना अनंतम शुक्राना guruji कि आपने वो नेगेटिविटी जो है वो मेरे अंदर से लिया, वो कष्ट लिया। संगत जी आगे का जो सत्संग है क्या आता है, मेरी बेटी का नवंबर में क्या होता है, मेरी बेटी के हेल्थ, जैसे हम सबको पता है कोविड चल रहा था, मेरी बेटी बीमार हो जाती है, सिक हो जाती है एंड she मतलब she had like around seven symptoms of Covid, कहते हैं ना जैसे उसको नोजिया, फीवर, सारे सात सिम्टम्स उसके अंदर थे। वो ऐसे चलने लग जाती है जैसे कोई बुजुर्ग नहीं होता, वह इतना उसके अंदर वीकनेस हो जाती है। तो जब मैं टेस्ट कराने जाती हूँ, उसका टेस्ट जो आता है वो नेगेटिव होता है। जब नेगेटिव आया तो मैंने कहा कि चलो नहीं है, तो इतने में मेरी, लेकिन सिम्टम्स इतने इतने ज़्यादा सिम्टम्स और नेगेटिव टेस्ट, एनी how मेरी फ्रेंड यहाँ पे कहती है कि दीप्ति you know कई बार क्या होता है कि तू जल्दी चली गई है और तुझे वो चीज़ को नहीं ठीक से टेस्ट हुआ, सो I would suggest कि you should go again and again. अब जो ये सत्संग है मैं आपको रिगार्डिंग मंत्र जाप और जल प्रसाद से रिलेटेड बता रही हूँ कि उस चीज़ में कितनी पावर है। मैं ये नहीं बताना चाह रही कि भाई मेरा ये भाव नहीं है कि हाँ जी हम करते हैं, वो हम सब करते हैं, कोई हम you know it's not कि only I am doing it, लेकिन मैंने अपनी बेटी को बोला तुझे कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं है, आपने मंत्र जाप करना है जो हम हमेशा करते हैं आप, आ, क्योंकि वो अंदर आइसोलेटेड थी रूम में और हम लोग बाहर स्पीकर रख देते थे ताकि वो भी सुन सके और वो जल प्रसाद ग्रहण कर सके।
तो आ, मैं कहा तुझे कुछ नहीं होगा you have trust in guruji सब कुछ ठीक होगा। संगत जी you won't believe लेकिन उसकी वो थी वो सारा दिन guruji से बात करती थी अंदर शब्द अपने रूम में चलाती थी मंत्र जाप करती थी। अचानक से क्या होता है कि मैं फिर दोबारा उसका टेस्ट करने के लिए जाती हूँ और वो दोबारा नेगेटिव होता है। एंड शुक्राना टू guruji की इतने सिम्टम्स देने के बावजूद भी उसको कुछ आँच नहीं आई, क्योंकि उस जल प्रसाद में, उस मंत्र जाप में वो एक शक्ति है जो किसी भी चीज़ का कहते हैं ना काट सकती है नेगेटिविटी को। और यही हम कहते हैं ना कि जब हम इसे ग्रहण करते हैं तो अंदर की, और जब हम सुनते हैं तो आपका आसपास का जो ऑरा है वो प्योर हो जाता है, जिसमें नेगेटिविटी आ ही नहीं सकती संगत जी। तो शुक्राना शुक्राना guruji का कि मेरी बेटी को एक नई लाइफ देने का और कहते हैं हमें उस बच्चे को कहते हैं ना ब्लेसिंग्स देने का। संगत जी, अब मैं जो सत्संग करने वाली हूँ, मतलब बताने जा रही हूँ, वो क्या होता है कि हम हमेशा कहते हैं ना कि मेरी जर्नी यहाँ से है, लेकिन मेरी जर्नी, आ, मैंने ये बोला आपको कि भी मेरी जर्नी 2027 जुलाई से थी जब मैं डिप्रेशन में थी एंड ऑल ओवर, लेकिन हमारी जर्नी जो है वो एग्जैक्ट गुरु महाराज जानते हैं। Uh, संगत जी, मेरा जैसे मैंने आपको बताया 2018 में मेरे डैड की डेथ हो गई थी और 2019 में मेरे दो यहाँ पे गैस स्टेशंस थे जो कि बिल्कुल बिक गए थे, मेरी गाड़ियाँ उठ गई थी and I was like totally you know, जब पापा मेरे हॉस्पिटल में थे तो हम लोग जैसे पूछते हैं तो सबने कहा अरे uh, सब कुछ लॉसेज ही हैं, लॉसेज ही हैं। एनी how सच में लॉसेज थे, लेकिन लेकिन जब guruji को पता होता है कि हम बिखरने वाले हैं, हम टूटने वाले हैं, guruji तब हमारी ज़िंदगी में आ जाते हैं। वो कैसे मुझे पता लगा कि अ, अ, यहाँ पे अ, अ, संगत जी बहुत ज़्यादा डेट्स का है, अ, वो सोचने की बात है। मेरे डैड जो पास अवे होते हैं वो ट्वेल्थ मार्च 2018 में होते हैं। चार पाँच दिन पहले हमें हॉस्पिटल में मेरे डैड को मेरे डैड का जो केस है वो हॉस्पिस में दे दिया जाता है। यहाँ पे हॉस्पिस एक इंस्टीट्यूट है जहाँ पे जब डॉक्टर्स के हाथ से सब कुछ खत्म हो जाता है वो कहते हैं कि अब हमारे हाथ में नहीं है, आप इनको घर ले जाइए और उनको एक पीसफुल लाइफ में, मतलब कहते हैं ना पीसफुली उनको विदा करिए। सो येस we वर, मतलब हम लोगों को था ही। और मेरे dad he was very strong personality just because of Lord Shiva, क्योंकि वो आए दिन सिर्फ भोले बाबा का नाम लेते थे। तो पापा ने मुझे सीधा बोला कि बेटे देखो, हम लोग, मैंने कल भी जाना, मैंने आज भी जाना, because उनके डिफिब्रिलेटर लगा हुआ था। तो डिफिब्रिलेटर क्या होता है, जब हॉस्पिस में जाता है वो लोग उसको बंद कर देते हैं। तो जब वो बंद कर देते हैं तो वो इंसान एक दिन भी नहीं रह पाता, क्योंकि वो मशीन वर्क हो रही होती है, हार्ट वर्क नहीं हो रहा होता बेसिकली।
तो मेरे डैड ने, मैंने कहा, पापा, अगर हम हॉस्पिस में आपका केस देंगे, वो तो हटा देंगे। पापा कहते हैं कुछ नहीं होता। कहते हैं, हटा दो इसको, बंद कर दो। मेरे पापा ने तब मुझे सिर्फ़ एक ये वर्डिंग्स बोले थे कि बेटे, जो तूने एक महीने के बाद रोना है, वो तू अब रो ले। लेकिन ऊपर वाला जो है ना, मैं चला जाऊँगा, वो फिर भी तुम्हारे साथ रहेगा। तो yes so it was really hard on me to accept that लेकिन that was reality क्योंकि सृष्टि में जीवन और मृत्यु ये चक्र है जिससे कोई नहीं बच पाया। तो बचा भी सकते हैं, वो बहुत मुक्ति और मोक्ष बहुत बड़ी बात है, हम तो बहुत छोटे इंसान हैं, लेकिन मेरे डैड ने कहा, वो आते हैं घर। जब वो घर आते हैं, संगत जी मुझे नर्स जो है वो बता देती है कि वो ये आज की रात नहीं निकाल सकते। हम कहते हैं, ओके, ठीक है। We were prepared and हम लोग उनको गंगा जल देना शुरू कर देते हैं और you know जैसे एज यूजुअल होता है। तो क्या होता है संगत जी कि मैं 8 मार्च को अपनी कार में जाती हूँ और मैं भजन सुनती थी, बाबा, साईं बाबा के भजन सुनती थी। तो कैसे मैं आपको डॉट दिखा रही हूँ कि guruji मेरे साथ तब से ही जुड़ गए थे, उन्हें पता था कि मैं बिखरने वाली हूँ। तो क्या होता है कि मैं साईं बाबा का भजन सुनते हुए जाती हूँ, मैं अपने व्हाट्सएप पे स्टेटस पे उसको ना ऐसे ही अपडेट कर देती हूँ। मेरे पास एक कॉल आती है, मेरी एक वो गुरु संगत हैं, प्रेरणा करके हैं, आंटी हैं, वो मेरी सिस्टर भी हैं। मतलब आ, मेरी बहुत प्यारी प्यारी फ्रेंड हैं जो कि मोर देन कहते हैं ना सिस्टर की तरह है। तो वो मुझे कहते हैं दीप्ति तूने ये वीडियो कहाँ पे बनाई? मैंने कहा कि मैंने बनाई है। कहती है कहाँ पे बनाई है? मैंने कहा मैंने कार मैंने कहा कार में बना रही थी, ड्राइव कर रही थी तब बनाई। कहती है तुझे पता है कि ते, तेरे साथ ना guruji हैं कार में। And I was like okay, क्योंकि संगत जी मैं guruji के बारे में तब बिल्कुल नहीं जानती थी। And I was like guruji हैं? मैंने कहा ओके होंगी, I mean you know मुझे नहीं पता कि कौन guruji हैं। तो कहती है नहीं बहन तुझे पता है तेरे साथ ना गाड़ी में guruji हैं, I am telling you. उसने इतनी बार वो चीज़ बोली, मैंने कहा ठीक है, मैं कहा चलो जी, आ, मैंने कहा अच्छी बात है यार, रब you know कोई पॉजिटिव एनर्जी मेरे साथ है तो it is good. But anyways मुझे तब तक ये नहीं पता था। लेकिन संगत जी क्या होता है कि अब guruji उसमें थे, फिर क्या होता है फ्राइडे जाता है, सैटरडे आता, फ्राइडे को मेरी एक फ्रेंड आती है, वो मुझे कहती है कि दीप्ति मेरे पास ना उज्जैन की भभूत है, तो I know कि अंकल को वो था, तो क्या मैं तेरे को वो ना भभूत भेजूँगी। एंड I was like यार बहुत अच्छी बात है यार, पापा को उज्जैन की भभूत यहाँ बैठे हुए मिल जाएगी यूएस में, तो it's a great blessing, तो प्लीज़ भेज दियो। लेकिन वो समहाउ भेज नहीं पाती है। तो संगत जी क्या होता है संडे चढ़ जाता है। संडे को मेरे डैड के इतने दिन निकल जाते हैं जो कि नर्स बोलकर गई थी कि ये रात भी उनकी नहीं निकल सकती। तो क्या होता है संडे का दिन आता है, संडे को शाम को मेरे पास उज्जैन की भभूत आती है। जब उज्जैन की भभूत आती है, गंगा जल तो हम वैसे ही दे रहे होते हैं, तो जब हम वो भभूत देनी शुरू करते हैं संगत जी, तीसरी बार हम पापा को जब वो भभूत देते हैं, क्या होता है, देते देते बारह बजते हैं। बारह बजने के बाद अमृत वेला हमें पता है कि शुरू हो जाता है और हम देते हैं, दिन मंडे का चढ़ता है। और जब मंडे का दिन चढ़ता है, सुबह का अमृत वेला मार्च का 12 मार्च को, हमारे यहाँ पे मार्च में बहुत कम बर्फ़ होती है, मतलब बहुत बहुत रेयर है। लेकिन किस तरीके से शिव बाबा लेने आए मेरे डैड को, मैं वो बताना चाह रही हूँ कि मंडे का दिन चढ़ता है, संडे को पूरी बर्फबाजी होती है। यहाँ पे एक एक डेढ़ डेढ़ इंच की होती है। जहाँ मैं रह रही होती हूँ वहाँ थोड़ा सा आ, आ, मतलब कहते हैं कि माउंटेन्स भी हैं हल्के हल्के, not much. वहाँ पे बर्फ़ होती है और मंडे का दिन चढ़ता है, अमृत वेले का दिन, उज्जैन की भभूत मेरे पापा लेते हैं तीसरी बार और ओम नमः शिवाय करते हुए जाप, क्योंकि जब उनके प्राण निकल रहे थे हमें पता लग गया था और हम आ, ओम नमः शिवाय का पाठ करते थे, तो वो बोलते हुए वो उन्होंने अपने प्राण त्याग देते हैं। तो शुक्राना guruji कि किस तरीके से उन्होंने बताया, because my dad was a कहते हैं ना डाई हार्ट, लाइक वो इतने ज़्यादा लॉर्ड शिवा के वो थे और guruji की एंट्री, उन्हें पता था कि ये परिवार बिखरने वाला है, सब कुछ जाने वाला है, और वो आते हैं आठ मार्च को मेरी गाड़ी में होते हैं। उसके बाद वो उज्जैन की भभूत भेजते हैं। मंडे को, मंडे का दिन लॉर्ड शिवा का दिन चढ़ता है, अमृत वेले में मेरे पापा को वो ओम नमः शिवाय करते हुए उनको कहते हैं ना उनको लेके जाते हैं। तो शुक्राना guruji, मुझे पूरा यकीन है कि वो guruji जो हैं वो उनको लेने आए थे और कहते हैं वो बहुत अच्छे ही जगह गए हैं। तो yes, thankful to guruji for everything कि हमारे परिवार में कहते हैं ना उनकी एंट्री होना और हमें इन चीज़ों से बचाना आगे आकर। तो संगत जी क्या होता है कि इसके बाद जो मैं सत्संग शेयर करने वाली हूँ, it is regarding मेरी मम्मा का सत्संग। मेरी मॉम को उन्होंने कैसे ब्लेस करते हैं। मेरी मॉम जो है अब मेरी बेटी को लेने जाती है डाउनटाउन कॉलेज में। अचानक से क्या होता है कि वो जब एग्जिट लेती हैं, एग्जिट लेने के बाद वो बैक व्यू मिरर में देखती हैं, रेड लाइट थी तो वो बैक व्यू मिरर में देखती हैं कि एक कार बहुत तेज़ी से आ रही है and she was like surprise कि ओ my God ये तो कार मुझे हिट कर देगी, एंड शॉक हो गई थी वो एकदम से कि अब कुछ होने वाला है। अचानक से क्या होता है कि वो जो कार है वो मम्मी को हिट करने की बजाय शोल्डर पे चली जाती है और टर्न हो जाती है। टर्न होकर संगत जी उसका इतना बुरा एक्सीडेंट होता है कि उसके जब शीशे टूटते हैं वो सारी मम्मी की गाड़ी के ऊपर होते हैं। और मेरी मम्मी तो उस वक्त कुछ नहीं, एकदम से बस guruji का ध्यान करती हैं कि आज तो मैं गई। लेकिन ये चीज़ दूसरी उनका एक्सीडेंट अपने आप हो जाता है, मॉम को वो हिट नहीं करती कार। एंड मम्मा कहती हैं thank you thank you guruji. और जैसे ही वो उसको देखती हैं और मम्मा उसके लिए प्रे करना शुरू कर देती हैं, because it was really a bad accident. हमें ये भी नहीं पता कि उस ड्राइवर का क्या हुआ क्या नहीं हुआ। लेकिन अचानक से जब उनकी नज़र जाती है आगे वाली कार पे, तो आप मानेंगे नहीं संगत जी, उस कार का नंबर सेवन फोर फोर सेवन था। अगेन शुक्राना टू guruji. उन्होंने अपनी, जैसे मैंने आपको बताया, हम सात और चार से हमेशा you know मैं guruji से रिलेट करती हूँ उन चीज़ों को, तो guruji ने आके अपनी प्रेजेंस दिखाई और मॉम को इतने बड़े एक्सीडेंट से कहते हैं बचाया। अनंतम शुक्राना guruji का। एंड आप मानोगे नहीं, जैसे कि ये होता है ना कि हमें बाद बाद में कनेक्शन पता लगता है, बाद में मम्मी को ध्यान आता है कि जिस एग्जिट जो वो लेती है हाईवे पे, उस एग्जिट का नंबर भी सेवन था। सो जस्ट सी कि गुरु महाराज हमें कैसे पल पल अपनी प्रेजेंस दिखाते हैं कि वो हमारे साथ हैं और वो हमें जो है ना ब्लेस करते हैं। और उन्होंने मेरी मॉम को इतने बड़े एक्सीडेंट से बचाया। शुक्राना, अनंतम शुक्राना guruji का। अब क्या है संगत जी, नेक्स्ट जो मैं सत्संग करने आ, मतलब लाइक बताने जा रही हूँ वो it is regarding my mom's birthday. अब मम्मा को हुआ था, मम्मी मेरी मॉम इतनी दीवानी guruji की, जबकि हमारे यहाँ ना कभी guruji का मतलब गुरुओं का कंसेप्ट नहीं था, सॉरी guruji, बट मैं जो सच्चाई है वो ये है, जैसे हम सबको पता है कि दिल्ली में कुछ चीज़ें ऐसी, बहुत सी ऐसी हुई थी तो हमें थोड़ा था, बट मेरी मॉम को जोड़ने वाले कौन है? guruji. Because guruji एक ऐसे हैं कि वो हमें खुद ही कैसे जोड़ देते हैं और हमें बताते हैं। विश्वास हमें अपने आप ही क्या दिल से ही आता है, क्योंकि क्यों आता है विश्वास, हमें उनसे प्यार हो जाता है। जब आप किसी को प्यार करते हो ना तो उस पर आप ट्रस्ट करने लग जाते हो, और वो तो परमपिता परमात्मा है, हर चीज़ उनके मर्जी से ही होती है, टाइमिंग्स हो, ब्लेसिंग्स हो, everything is according to him only, कुछ भी चीज़ें कोइंसिडेंस नहीं होती। तो मम्मी मुझे कहती हैं कि मुझे ना अपना बर्थडे ना guruji के साथ बनाना है। मैंने कहा ओके। तो हम लोग मम्मा का जो बर्थडे है वो ट्वेल्थ दिसंबर को हम बनाते हैं। अब क्या होता है, यहाँ इस दिन के दो बड़े बड़े सत्संग हैं। वन is regarding जो मैंने आपको सत्संग अपना सुनाया कि भी मेरे जो guruji ने मेरा जो कष्ट है अपने स्वरूप पे लिया था, ये उससे भी रिलेटेड आगे ये आज का इस टाइम का सत्संग है। और एक सत्संग है मेरे बेटे का। Uh, मेरे बेटे का ये सत्संग है। मेरा जो बेटा है uh, संगत जी, वो ई स्पोर्ट का ना कोच है। एक यहाँ की बहुत बड़ी गेम है लीग ऑफ लेजेंड यूएस की, सो वो उसमें कोचिंग करता है, एज एन असिस्टेंट कोच करता। तो क्या होता है उसको अचानक संगत जी, वो जो गेम है, आ, मेरे बेटे की टीम किसी भी पोजीशन पे नहीं थी यूएस में। यूएस में क्या, वो केंटकी में भी इतना कुछ भी, केंटकी की कोई पोजीशन ही नहीं थी। लेकिन गुरु वो जब भी खेलता था ना, उसके बिल्कुल जहाँ वो खेलता है वहाँ पे guruji का स्वरूप है, तो ही ऑलवेज टॉक्स टू guruji। और guruji ने क्या किया, जो टीम कहीं पर भी पोजीशन पे नहीं थी वो टीम जो है थर्ड नंबर पे यूएस के थर्ड नंबर पे केंटकी की टीम आ गई। तो ऑल शुक्राना टू guruji कि जब से कार्तिक ने uh, किया था असिस्टेंट कोच और guruji के आशीर्वाद से उसकी टीम जो है वो थर्ड नंबर पे यूएस के पहुँची। तो अनंतम शुक्राना guruji का। अब कैसे वो अपना बताते हैं, क्योंकि देखो न्यू जनरेशन है वो, you know आपको पता है कितनी लॉजिक थिंकिंग होती है। But I am so much happy कि भी मेरे जो बच्चे हैं they, they are very much you know attach to guruji, क्योंकि मैं उनको यही कहती हूँ वही हमारे पिता हैं, हेड ऑफ द फैमिली, हमारे, हमारी head of the family is only guruji। And मेरी क्या, मैं तो कहूँगी सृष्टि के ही हेड ऑफ वही हैं, तो हम सबके ही हेड, हर फैमिली के हेड वही हैं। तो क्या होता है कि अचानक से मेरे बेटे को ना, अ, आता है, अ, फोन आता है उसके कोच का और उसकी टीम का कि भी we want to meet you. तो कोच उसको कहता है कि भी मुझे मिलना है तो तू आ जा। मेरा बेटा कहता है कि भी, अ, okay let me ask, because हमारे यहाँ पे प्रेयर है, प्रेयर मीट है, तो मैं नानी, I don't know if नानी कैन ब्रिंग मी। तो वो उसके साथ, खैर एनीवेज मेरी मम्मा जो है वो उसको लेके जाती हैं। जब उसको लेके जाती हैं संगत जी, कैसे guruji देखो बताते हैं, उसको एक कार्ड देते हैं, उसको कार्ड मिलता है, वो उसको कहते हैं कि भी ओके thank you काय, आपने बहुत अच्छी मेहनत करी and this is for you. It was like unexpected because वो ये चीज़ फ्री में करता है। तो जैसे ही वो कार्ड खोलता है, उसके अंदर वो कार्ड देखता है और उसको thanks का कार्ड होता है, उसमें guruji उसको ब्लेस करते हैं with very good amount and he started just 1 2 3 count so on so on, and he was very happy कि वाओ मेरे को मेरी मेहनत का मिला, अ, शुक्राना टू guruji कि भी इतना मुझे मिला। वो घर आते हैं, कहते हैं मम्मा, अ, नानी मैं ना मम्मा को बताऊँगा और आप उनको ये मत बताना कि मुझे ये मिला, I am just gonna give her this card. तो वो कहता है कि ओके मैं घ-, अ, घर में दरबार सेवा कर रही होती हूँ, तो मैं कहा कार्तिक अभी मैं कुछ नहीं पढ़ रही, तू ना मुझे बाद में बताइयो, but I am so happy कि भाई, अ, कॉन्ग्रेचुलेशन कि तुम्हें ये चीज़, अ, हुई। अचानक से क्या होता है, मेरी बेटी वो कार्ड खोलती है और कहती है कि मम्मा देखो ना, अ, कार्ड एक बार देख लो यार, आप इसी को कर रहे हो। जैसे ही संगत जी हम वो कार्ड खोलते हैं, अमाउंट तो था वो छोड़ दो, लेकिन क्या होता है वो कार्ड के जो कॉम्बिनेशंस ऑफ कलर हैं, जो हम प्रेयर मीट उस दिन guruji के सत्संग कर रहे थे, guruji का चोला और guruji का जो डेकोरेशन है वो उस कार्ड के बिल्कुल मैच कर रही थी। It was very unusual. उस दिन हमारा चोले का कलर था वो हमारा ना तो नियॉन येलो ना नियॉन ग्रीन और साथ में हॉट पिंक। और जब हम खोलते हैं और वो जो कार्ड ब्लेस होकर आता है वो उसका कलर सेम टू सेम जो है वो वही होता है। और अचानक से मैंने कहा, मैं कहा वाओ ये तो मैच कर रहा है कलर गुरु दरबार से। तो कहता है मम्मा कितने कार्ड होते हैं, हजारों कार्ड होते हैं, लाखों कार्ड होते हैं, लेकिन यही कार्ड क्यों आया? मैं कहा ये कार्ड इसीलिए आया क्योंकि guruji ने बताना था कि ये जो तू तेरी टीम जीती है, it's all because of his blessings and he, he is with you. वो, वो उनकी ब्लेसिंग्स के रूप में तुझे मिला। ये तेरी मेहनत तो अलग बात है, लेकिन बिना उनकी ब्लेसिंग्स के हमें कुछ भी हासिल नहीं हो सकता। हम एक कहते हैं ना, अन्न का दाना भी अपने मुँह में नहीं डाल सकते। तो शुक्राना guruji फॉर, कहते हैं ना, गुरु इतना अच्छा उसको ब्लेस करने के लिए मेरे बेटे को, he was very much happy and moreover उसको वो बड़ा अच्छा लगा कि कार्ड जो और दरबार का मैचिंग था। अब संगत जी क्या होता है, सत्संग हम करते हैं, ऑनलाइन करते हैं। अब मैं अपना लाइफ वाला बताती हूँ कि guruji ने कैसे आ, कष्ट लिया। हम कहते हैं ना कि हम सब जानते हैं कि जब हम guruji से जुड़ते हैं, कर्म हमने ज़रूर काटने हैं, लेकिन it is only ten percent. Ninety percent of our karmas जो है वो guruji अपने साथ ले जाते हैं। और मेरे साथ यही हुआ, जब मेरे स्वरूप में guruji ने कष्ट लिया वो नाइन्टी परसेंट जा चुका था, लेकिन टेन परसेंट उसका मुझे भोगना था। guruji ने मुझे अपने दरबार में ही उस चीज़ का हुआ। क्या क्या हुआ संगत जी, जब हम सत्संग कर कर हटते हैं तो मेरी मम्मा दोशाला बनाती हैं guruji के लिए और वो उनके चरणों में अर्पण करती हैं, अपना सत्संग करती हैं। तो जैसे ही मैंने मम्मा को बोला, मैं कहा मम्मी मैं ना ये क्या करती हूँ, ये दोशाला ना guruji के स्वरूप पे लगा देती हूँ। तो मैंने स्वरूप पे उनको पहनाने के लिए जैसे ही मैं जाती हूँ संगत जी, मुझे दरबार में मुझे पता ही नहीं लगता, मैं लगा रही हूँ और अचानक से मुझे स्मेल आती है। मैं स्मेल कर रही होती हूँ, मैं कहा ये जलने की स्मेल क्यों आ रही है। मैं जैसे ही टर्न होती हूँ संगत जी, मेरा पूरा पीछे से सूट, मेरा दुपट्टा, मेरे बाल, सब में आग लगी होती है। एंड एकदम से जैसे मैं पीछे होती हूँ, मेरी मम्मी झटक कर सारे हाथों से उसको वो करती हैं, चुन्नी मेरी गिरती है, चुन्नी पूरी मेरी जल जाती है। वो मेरा सोफा है, उस वहाँ पे पूरा मेरा इतना बड़ा छेद हो जाता है, वो भी जल जाता है। तो लेकिन आप ये सोचो, कैन you believe कि इत, मैं पूरी आग में पीछे लिपटी हुई हूँ, लेकिन मुझे इतना सा भी जलने तक का, कहते हैं आप नहीं तो सोचो यार, एक जरा सा कैंडल भी लगती है तो भी हमें कितनी दर्द होती है। मुझे कुछ नहीं हुआ संगत जी, ना ही मेरे साथ कपड़ा चिपका। नहीं तो कई बार क्या होता है कि कपड़ा ही चिपक जाता है, अगर कपड़ा चिपक जाए तो किस तरीके से आपकी बॉडी पे वो, you know it's so painful. तो शुक्राना guruji कि उन्होंने वो टेन परसेंट मेरी लाइफ में आना था, वो गुरु दर पर ही आया, लेकिन मुझे उसका पॉइंट वन परसेंट भी असर नहीं हुआ। और guruji ने मेरा जो कष्ट है अपने ऊपर लेकर मुझे लाइफ ब्लेस करी। अनंतम शुक्राना, पल पल शुक्राना मेरे guruji का। संगत जी, जो अगला सत्संग है, आ, जैसे अब मैंने अभी तक शेयर करा कि किस तरीके से लाइफ दी, एक्सीडेंट से बचाया मम्मा को, आ, मेरी बेटी को कोविड के उससे बचाया, और मुझे इस तरीके से उन्होंने लाइफ दी।
अब आता है नया साल 2021। एज I told you कि भी मम्मा को ना बड़ा मन था कि वैलेंटाइन guruji के साथ बनाना है। मैंने कहा ठीक है, हम जल्दी से ना पहले ही डाल देते हैं, अपडेट करते हैं, नहीं तो कोई you know, अ, अ, कोई भी you know, अ, हम लोग पार्टीज रख लेंगे, but we want to spend you know time with guruji। Valentine का आता है। अब कुछ चीज़ें होती हैं, अ, जो कि मुझे बहुत, ये जो सत्संग है it is about direct connection, talking to Guru Maharaj, direct connection उस चीज़ से रिलेटेड है। कुछ चीज़ें होती हैं मैं बहुत अपसेट होती हूँ और मैं अचानक से परेशान होती हूँ इवन आफ्टर डूइंग सत्संग। तो मैं guruji को ना जाते हुए, जैसे मैं, अ, गाड़ी में जाती हूँ, मैं गाड़ी में जाते जाते ना guruji से बात करती हूँ, तो मैं guruji को बोलती हूँ, guruji, अ, क्या आपको मेरी सेवा बिल्कुल पसंद नहीं आई guruji, आप मुझे बताओ। तो क्या होता है संगत जी, अ, मैं ना, अ, परेशान, अच्छा मैं आपको एक छोटा सा और बताऊंगी। मेरे एक है मेरे चाइल्डहुड फ्रेंड जो guruji की संगत ही हैं और उनको वो भी एक सत्संग है कि मैं उनसे मिली हूँ। तो उन्होंने मुझे एक चीज़ समझाई थी विकास अंकल ने कि दीप्ति अगर तुम अपसेट हो या कुछ भी है, आपने लोगों में नहीं खोना, आपका डायरेक्ट कनेक्शन सीधा guruji से जुड़ना है। जो क्वेश्चन है, जो भी परेशानी है, talk to guruji। And this is what I started doing. तो क्या होता है कि मैं guruji को बोलती हूँ आपको मेरी सेवा पसंद नहीं आई, और मैं रोती रोती जाती हूँ वैलेंटाइन का इतना अच्छा सत्संग करने के बाद अगले दिन काम पे। संगत जी मैं जब वहाँ जाती हूँ तो guruji मुझे कैसे जवाब देते हैं, मैं ना रजिस्टर जैसे अपना ओपन करती हूँ, अ, अपना चेंज दे रही होती हूँ कस्टमर को, अचानक से मेरे हाथ में पहला नोट आता है और उसमें क्या लिखा आता है, गॉड लव्स you. सो शुक्राना guruji for telling me, because मेरे अंदर बहुत से क्वेश्चन थे उस दिन के और मैं परेशान थी। तो guruji ने मुझे फर्स्ट इंडिकेशन ये दिया कि ही loves me, he loves everyone, हम सबको प्यार करते हैं, लेकिन उस वक्त वो जवाब उन्होंने मुझे दिया। तो शुक्राना guruji का। अब हम नादान, अब हमें फिर भी कहते हैं ना, हमें फिर भी ये लगता है कि ओ, guruji क्या ये सच्चाई है या नहीं है, you know इस तरीके से। मैं कहा guruji, अ, कुछ और मुझे दिखाओ, क्योंकि मैं अभी आप बहुत रिलैक्स हूँ ये देखने से, लेकिन मैं अभी तक पूरी तरीके से ठीक नहीं हुई। तो क्या होता है संगत जी, मैं वापस घर आती हूँ, दरबार ऐसे ही लगा होता है। वैलेंटाइन पे मैंने बाई चांस यहाँ पे, क्योंकि रोज़ इतने मिलते नहीं है फ्लावर्स, बहुत जल्दी सेल ऑफ हो जाते हैं, तो मैंने बहुत कम फूल लगाए होते हैं। और मैं घर में जैसे ही घुसती हूँ तो मैं क्या होता है, मुझे एकदम से घर में ना पूरी खुशबू ही खुशबू लगती है। एंड I was like, मैं कहा, और मुझे संगत जी कभी भी खुशबू नहीं आई। मैं सत्संग सुनती थी कि guruji अपनी प्रेजेंस दिखाते हैं, you know लोग ओम भी देखते हैं, सब देखते हैं, बट मैं कभी भी, अ, वो नहीं करती थी, अ, मतलब मुझे कभी भी ऐसा एहसास नहीं हुआ उस खुशबू का। मैं घर में आती हूँ, मैं कहती हूँ आपको खुशबू आ रही है, मैं अपनी मम्मी से पूछती हूँ, वो कहती है नहीं। मैं अपनी बेटी से पूछती हूँ, कहती है नहीं। मैं एकदम खुश हो जाती हूँ। मैं कहा अच्छा आप लोगों को नहीं आ रही ना, मैं कहा मुझे आ रही है, इसका मतलब guruji is giving me message that he is with me and he is blessing me. So it was such a सच अ गुड, कहते हैं ना guruji हमें पल पल बताते हैं अगर हम परेशान हैं कि वो हमारे साथ हैं। और मैं कहती हूँ thank you guruji for telling me, जो भी मेरे क्वेश्चन थे, सेवा थी कि आपने उसको मंजूर किया है और आपने मुझे ये चीज़ बताई थ्रू गॉड लव्स यू, वो मैसेज एंड आपकी प्रेज, कहते हैं ना फ्रेग्रेंस और आपकी प्रेजेंस जो है आपने मुझे दिखाई। तो अनंत शुक्राना guruji का, अनंतम पल पल शुक्राना। अब जब वैलेंटाइन आता है, मैं हमेशा ये एक लाइन, एक बार मैं जब कार में बैठी थी, ये अभी तक मैंने, और सत्संग में I don't know कैसे मैं भूल गई, वो भी guruji की इच्छा होती है हमेशा वो होता है। मैं गाड़ी में ना ये गाना सुन रही थी और मेरे को ना अचानक से पता नहीं क्यों guruji ध्यान आता है। मैं कहा यार ये तो guruji के लिए कितना प्यारा है, तो मैं वो लाइन गाना चाहूंगी guruji के लिए, वैलेंटाइंस के लिए, हम सब की तरफ से। मैं सिंगर नहीं हूँ <laughs> बट मेरे को अच्छा लगता है guruji के लिए गाना। बैठो न दूर हमसे, देखो खफा न हो, किस्मत से मिल गए हो, मिलके जुदा न हो। मेरी क्या खता है, होता है ये भी के ज़मीं से भी कहीं आसमां मिल गया। हे गुरु महाराज, हम सब ज़मीं से जुड़े हुए हैं और वो ऊपर आसमां में है। ये सिर्फ तभी पॉसिबल होता है जब guruji कहते हैं ना ज़मीन और आसमान एक हो जाते हैं। तो शुक्राना guruji हमें अपने साथ जोड़ने का और ये जीवन खूबसूरत बनाने का। शुक्राना, पल पल शुक्राना। संगत जी, जो।